काम करते समय हम दूसरों को खुद से ऊंचा देखते हैं। हमें अनजाने ही ईर्ष्या होती है और हम किसी के आगे बढ़ जाने से डरते हैं। अपनी प्रतिष्ठा और रुतबा बनाए रखने के लिए हम दूसरों को दबा सकते हैं, अलग कर सकते हैं। इस व्यवहार में कौन सा भ्रष्ट स्वभाव छिपा हुआ है और हम इसे कैसे ठीक कर सकते हैं?
2017 में मैंने कलीसिया में कर्तव्य निभाना शुरू किया। मेरे आसपास के भाई बहनों में मैं सबसे छोटी थी और कम समय से परमेश्वर की विश्वासी बन कर्तव्य निभा रही थी। फिर भी मुझे बार बार तरक्की मिली तो मुझमें हमेशा उच्चता की भावना थी। दिसंबर में मुझे अनेक समूहों के सिंचन कार्य का प्रभारी बनाया गया। कलीसिया अगुआ ने मेरे पास आकर संगति की और अच्छे ढंग से कर्तव्य निभाने का प्रोत्साहन दिया। मुझे बहुत खुशी हुई। अगुआ काफी व्यस्त रहती थी, तो उनके मेरे पास आकर संगति करने से लगा कि वे मेरी तरक्की से खुश थीं। मैंने सोचा शायद भाई बहनों से वे मेरा जिक्र करें, जिसके बाद वे लोग मुझे आदर से देखेंगे और छोटी उम्र में तेजी से तरक्की पाने पर मेरा अभिनंदन करेंगे। इस ख्याल ने मुझे बड़ी खुशी दी।
हाँ।
कुछ समय बाद मैंने देखा कि बहन आई बड़ी तेजी से नए सदस्यों का सिंचन सीख रही थी। भाई बहनों ने उसकी प्रशंसा की और उसे समूह अगुआ चुन लिया। वैसे तो ये खुशी की बात होनी चाहिए थी, मगर मुझे एक फिक्र सता रही थी। बहन आई इतनी बढ़िया है तो शायद जल्द ही उसे तरक्की मिले। एकाएक मुझे कुछ खोने का एहसास हुआ। सभी का ध्यान उसी पर था। शुरुआत में ही वह मुझसे बेहतर कर रही थी। अगर फिर से उसे तरक्की मिली तो अगुआ उसे योग्य मानेंगी और हो सकता है भाई बहनों से भी वे अक्सर उसका जिक्र करें। तब फिर कोई भी मेरी प्रशंसा नहीं करेगा। मेरे दिल में खालीपन सा महसूस हुआ और मैं दुखी हो गई। मैं ऐसा नहीं होने देना चाहती थी। ये भी नहीं चाहती थी कि बहन आई समूह अगुआ बनी रहे। सिर्फ महीने भर बाद मैंने देखा कि बहन आई जिस काम की देखरेख करती थी वह कम प्रभावी था। जांच से पता चला कि समूह अगुआ बनने से बहन आई बेपरवाह हो गई थी। दूसरों के सामने दिखावा करती थी और सिद्धांत खोजे बिना अपना कर्तव्य निभाती थी, जिससे उसका काम कम प्रभावी हो गया।
मुझे लगा बहन आई समूह अगुआ के रूप में सही मार्ग पर नहीं चल रही थी, जिससे काम में रुकावट पैदा हो रही थी। तो क्या वो समूह अगुआ बनने लायक नहीं है? एकाएक मेरी आंखों में चमक आ गई। अगर वह समूह अगुआ ना रही तो उसे तरक्की नहीं मिलेगी। मैंने अपनी साझीदार बहन लियू से फौरन कहा, बहन आई प्रतिष्ठा और रुतबे के पीछे भागती है और उसके काम के नतीजे गिर गए हैं। वह अब समूह अगुआ रहने लायक नहीं रही। मुझसे सहमत होने को मनाने के लिए मैंने बहन लियू से ये भी कहा, पहले मैं बहन आई के साथ काम करती थी। सब कहते थे उसमें अच्छी काबिलियत नहीं है, वह अच्छी समूह अगुआ नहीं हो सकती। बहन लियू ने मेरी बात सुनकर सुझाया कि मैं कलीसिया अगुआ को रिपोर्ट करूं, लेकिन मेरा पत्र पढ़ने के बाद अगुआ ने वापस लिखा कि बहन आई अस्थायी रूप से बुरी हालत में थी, फिर भी कुछ व्यवहारिक कार्य करने लायक थी। उन्होंने मुझसे उसकी मदद करने को कहा।
ओह, आपने उसकी मदद की?
नहीं। कुछ समय बाद मैंने देखा बहन आई की हालत में सुधार नहीं हुआ था। मैंने उसकी मदद तो की नहीं, मुझे उससे चिढ़ भी होने लगी। मैंने बेसब्री से उसका निपटान भी किया, यह कहकर कि वह सत्य का अनुसरण ना कर और रुतबे के पीछे भागकर कमजोर नतीजे दे रही है। निपटान के बाद बहन आई अधिक नकारात्मक हो गई और खुद को परिभाषित करने से उसकी हालत बदतर होती गई। इधर मैं और भी ज्यादा आश्वस्त हो गई कि अब वह समूह अगुआ नहीं रह सकेगी। मैंने कलीसिया अगुआ को फिर से उसकी रिपोर्ट की, मगर अगुआ ने जवाब दिया कि बहन आई सत्य स्वीकार कर अपनी हालत संभाल सकती है, थोड़ा समय लगेगा।
हम्म।
मुझे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। बहन आई की हालत बहुत बुरी थी तो क्या उसका समूह अगुआ बने रहना जरूरी था? बहुत हुआ, कलीसिया का सोचना होगा। तो मैंने दूसरी कलीसिया अगुआ को लिखकर कहा, बहन आई समूह अगुआ बनने पर प्रतिष्ठा और रुतबे के पीछे थी, जिससे हमारे काम में अड़चनें पैदा हुईं। अब वह समूह अगुआ नहीं रह सकती। मैंने जानकर उन्हें गुमराह किया, मेरे कथन निष्पक्ष नहीं थे। नतीजतन बहन आई को बर्खास्त कर दिया गया। मैंने सुना बाद में वह नकारात्मक होकर खुद को परिभाषित करने लगी थी।
तब क्या आपको यह एहसास हुआ कि ये गलत था?
मैंने दोषी महसूस किया, लेकिन इसके बाद मैंने इस बारे में नहीं सोचा।
थोड़े समय बाद कुछ भाई बहनों ने लिखा कि हमने बहन आई को बर्खास्त करके बड़ा घमंड दिखाया था। सिद्धांतों के अनुसार वह कुछ व्यवहारिक कार्य कर सकती थी और अब उसके बर्खास्त होने के बाद हमें उसकी जगह कोई योग्य समूह अगुआ नहीं मिल पाया। नतीजतन काम के नतीजे कमजोर बने रहे। ये पत्र पढ़कर मैं डर गई क्योंकि मुझे पता था कि मैंने कलीसिया के कार्य में अड़चनें पैदा की थी। एक दिन मैंने परमेश्वर का वचन पढ़ा।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, चूँकि मसीह विरोधी प्रतिष्ठा और हैसियत के पीछे भागते हैं, इसलिए उनकी बातचीत और कार्यकलाप भी उनकी प्रतिष्ठा और हैसियत को बनाए रखने के लिए ही होते हैं। वे प्रतिष्ठा और हैसियत को सबसे ऊपर रखते हैं। यदि किसी मसीह विरोधी के इर्द-गिर्द कोई काबिल व्यक्ति सत्य का अनुसरण करता है, जो भाई बहनों में प्रतिष्ठित है, जिसे समूह अगुआ चुना गया है, और सभी भाई बहन उसे सराहते और प्रशंसा करते हैं, तो मसीह विरोधी के दिल पर क्या गुजरती है? वो दुखी हो जाता है और उससे ईर्ष्या करने लगता है। और अगर वो सच में उस व्यक्ति से ईर्ष्या करता है तो वो क्या करेगा? सबसे पहले तो वो इस तरह का हिसाब किताब लगाएगा। इस व्यक्ति में काबिलियत तो है, काम के बारे में थोड़ा बहुत जानता भी है, दरअसल वो मुझसे बेहतर है, ये परमेश्वर के घर के लिए तो फायदेमंद है, लेकिन मेरे लिए नहीं। कहीं वो मुझसे मेरी हैसियत तो नहीं छीन लेगा? अगर वाकई उसने मेरी जगह ले ली तो क्या तब मेरे लिए मुसीबत खड़ी नहीं हो जाएगी? मुझे ही कोई पहल करनी पड़ेगी। जिस दिन उसके पंख निकल आए तो फिर मेरे लिए आसानी से उसे संभालना मुश्किल हो जाएगा। क्या तब तक बहुत देर नहीं हो जाएगी? बेहतर यही है कि मैं जल्दी से जल्दी अपनी चाल चल दूँ। अगर मैंने ज्यादा इंतजार किया तो वो मुझसे बेहतर स्थिति में पहुँच जाएगा। तो मुझे क्या करना चाहिए? मुझे चाल कहाँ चलनी चाहिए?
मुझे कोई बहाना, कोई अवसर खोजना पड़ेगा। यदि कोई किसी को कष्ट पहुंचाना चाहता है तो क्या तुम्हें लगता है कि उसे आसानी से ऐसा करने का बहाना या अवसर मिल जाएगा? शैतान किस तरह की चाल चलता है?
जो अपने कुत्ते को मारने का मन बना लेता है, वो आसानी से छड़ी ढूंढ लेता है।
सही कहा, जो अपने कुत्ते को मारने का मन बना लेता है, वो आसानी से छड़ी ढूंढ लेता है। शैतान की दुनिया में इस तरह के तर्क और परिस्थिति का अस्तित्व होता है। जहाँ परमेश्वर होता है, वहाँ यह सब नहीं होता। लेकिन मसीह विरोधी ऐसा करता है। मसीह विरोधी सोचता है, जो अपने कुत्ते को मारने का मन बना लेता है, वो आसानी से छड़ी ढूंढ लेता है। मैं तुम पर आरोप लगाऊँगा, तुम्हें पीड़ा पहुँचाने का मौका ढूंढूँगा और तुम्हारे मान को कम करूँगा, ताकि भाई बहन तुम्हारा सम्मान करना बंद कर दें और अगली बार समूह अगुआ बनाने के लिए तुम्हें वोट न दें। इस तरह तुम्हारी तरफ से मुझे कोई खतरा नहीं रहेगा, है ना? अगर आगे आने वाली परेशानी को बढ़ने से पहले ही उसका इलाज कर दूँ और अपने प्रतिद्वंद्वी को खत्म कर दूँ, तो मैं और अधिक सुरक्षित महसूस करूँगा, है ना? जिसके दिमाग में ये सब कुचक्र चल रहा हो, क्या वो शांत दिख सकता है? जब प्रकृति मसीह विरोधी हो, तो क्या कोई अपने इन विचारों पर अमल किए बिना उन्हें दफन कर सकता है? बिल्कुल नहीं। वो जरूर उन पर अमल करने के तरीकों के बारे में सोचेगा। यही मसीह विरोधी को शातिर बनाता है।
आमीन। परमेश्वर लोगों के दिलों को परखता है। वह मसीह विरोधियों द्वारा लोगों को दबाने के हालात, अभिव्यक्तियों और सोच का खुलासा करता है।
हम्म, बिल्कुल।
बिल्कुल।
मसीह विरोधियों का स्वभाव दुष्ट होता है। वे अपने रुतबे के लिए खतरा बनने वालों को दबाने और दंडित करने के लिए अफवाहों, लांछनों और साजिशों का सहारा लेते हैं।
मुझे लगा कि बहन आई की बर्खास्तगी में मेरा बर्ताव भी मसीह विरोधी जैसा ही था। मेरे मुकाबले उसे ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ते देख मुझे फ़िक्र हुई कि उसे तरक्की मिलेगी और दूसरे लोग मेरे बजाय उसे ऊँचा मानेंगे। तो मैं उसकी गलती करने की वजह से समूह अगुआ ना बने रहने का इंतज़ार नहीं कर सकती थी। ये देखकर कि वह प्रतिष्ठा और रुतबे के पीछे भाग रही थी और उसका काम प्रभावी नहीं था, मैंने इसे उसकी बर्खास्तगी का बहाना बना दिया और जानकर उसे नाकाबिल बता दिया इस उम्मीद से कि अगुआ उसकी समस्या को गंभीरता से लें। जब मुझसे उसकी मदद करने को कहा गया तो मैंने नहीं की इस उम्मीद में कि उसकी हालत बिगड़ी रहेगी तो जल्द ही उसे बर्खास्त कर दिया जाएगा। जब मैंने देखा कि अगुआ उसे बर्खास्त नहीं करने वाली थी तो मैंने दूसरी अगुआ को पकड़ा। दरअसल मुझे पता था कि बहन आई सिर्फ़ भ्रष्ट स्वभाव दिखा रही थी और वह प्रायश्चित करने को तैयार थी। मदद और सहारा पाकर हालत संभल जाने पर वह अपना कर्तव्य निभा सकती थी। लेकिन कोई उसके बारे में ऊँची राय ना रखे, उसकी तरक्की ना हो, इसके लिए मैंने उसकी भ्रष्टता को पकड़कर उसे डांटा और काम में अप्रभावी होने पर उसे दोष दिया, जिससे वह और ज़्यादा नकारात्मक हो गई। जब तक वो बर्खास्त नहीं हो गई, मैं रुकी नहीं। अपनी करनी पर आत्मचिंतन कर मैंने देखा कि मेरा बर्ताव मसीह विरोधी जैसा ही था। मैं दुष्ट और धूर्त थी। मुझे याद आया कि जब बहन आई और मैं साथ में कर्तव्य निभाते थे तो नकारात्मक होने पर वह सच में मेरी मदद करती थी। लेकिन उसके नकारात्मक होने पर उसकी मदद करना तो दूर, मैंने उसकी आलोचना कर उसे दबाया और दंडित किया। मैं ऐसा अमानवीय काम कैसे कर सकती थी? बर्खास्तगी के बाद से बहन आई की हालत कितनी नकारात्मक थी, ये सोचकर मुझे पछतावा और अपराध बोध हुआ। बहन आई की देखरेख वाले समूह का काम बड़े लंबे समय तक अप्रभावी रहा और इसका एक बड़ा कारण मैं थी, मैंने ही कलीसिया के कार्य में बाधा डाली थी। ये सोचकर मुझे पछतावा हुआ, मैंने खुद को दोषी माना। उस रात मैं कंबल में छुपकर रोती रही। मुझे मालूम था ये एक अपराध था, एक कुकर्म था।
उस दौरान मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान थी। अपने कुकर्म का सोचकर मुझे बस पछतावा हुआ। रोते हुए मैंने प्रार्थना की, हे परमेश्वर, मैं अब किसी की प्रतिभा को नहीं दबाऊँगी, मैं प्रायश्चित करना चाहती हूँ।
हम्म, परमेश्वर का धन्यवाद।
हम्म,
अपने अपराध का पता चलने पर प्रायश्चित कर पाना अच्छी बात है।
बिल्कुल।
बाद में मैंने सोचा, ऐसा काम करने पर अंतरात्मा परेशान कैसे नहीं हुई? परमेश्वर के वचन में मैंने पढ़ा, अपनी हैसियत और प्रतिष्ठा के प्रति मसीह विरोधियों का चाव सामान्य लोगों से ज्यादा होता है और ये उनके स्वभाव और सार के भीतर होता है। ये कोई अस्थायी रुचि या उनके परिवेश का क्षणिक प्रभाव नहीं होता। ये उनके जीवन, उनकी हड्डियों में समाई हुई चीज है और इसलिए ये उनका सार है। अर्थात मसीह विरोधी जो कुछ भी करता है उसमें उनका पहला विचार अपनी हैसियत और प्रतिष्ठा का होता है और कुछ नहीं। मसीह विरोधी के लिए हैसियत और प्रतिष्ठा उनका जीवन और उनके जीवन भर का लक्ष्य होती हैं। वे जो कुछ भी करते हैं उनका पहला विचार होता है, मेरी हैसियत का क्या होगा और मेरी प्रतिष्ठा का क्या होगा। क्या मेरे ऐसा करने से मुझे प्रतिष्ठा हासिल होगी? क्या इससे लोगों के मन में मेरी हैसियत बढ़ेगी? यही वह पहली चीज है जिसके बारे में वे सोचते हैं, जो इस बात का पर्याप्त प्रमाण है कि उनमें मसीह विरोधियों का स्वभाव और सार है। वे अन्यथा इन समस्याओं पर विचार नहीं करेंगे। ये कहा जा सकता है कि मसीह विरोधी के लिए हैसियत और प्रतिष्ठा कोई अतिरिक्त आवश्यकता नहीं है, कोई बाहरी चीज तो बिल्कुल नहीं है जिसके बिना उनका काम चल सकता हो। ये मसीह विरोधियों की प्रकृति का हिस्सा है। ये उनकी हड्डियों में है, उनके खून में है। ये उनमें जन्मजात हैं। वे हैसियत और प्रतिष्ठा के प्रति उदासीन नहीं होते। ये उनका रवैया नहीं होता। तो उनका रवैया क्या है? हैसियत और प्रतिष्ठा उनके दैनिक जीवन से, उनकी दैनिक स्थिति से, जिस चीज के लिए वे दैनिक आधार पर प्रयास करते हैं उससे घनिष्ठ रूप से जुड़ी होती हैं और इसलिए मसीह विरोधियों के लिए हैसियत और प्रतिष्ठा उनका जीवन है। चाहे वे कैसे भी जीते हों, चाहे वे किसी भी वातावरण में रहते हों, चाहे वे कोई भी काम करते हों, चाहे वे किसी भी चीज के लिए प्रयास करते हों, उनके अपने कोई भी लक्ष्य हों, उनके जीवन की कोई भी दिशा हो, ये सब प्रतिष्ठा और उच्च पद पाने के इर्द गिर्द घूमता है और ये लक्ष्य कभी बदलता नहीं।
वे इसे कभी दरकिनार नहीं कर सकते। यही मसीह विरोधियों का असली चेहरा और उनका सार है।
हम्म,
आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों ने खुलासा किया कि मसीह विरोधी प्रतिष्ठा और रुतबे के लिए जीते हैं। वे इन चीजों को अपनी जिंदगी मानते हैं। वे प्रतिष्ठा और रुतबे के लिए दूसरों से लड़ते हैं, लोगों को दबाते और दंड देते हैं। उनके लिए सभी तरह के कुकर्म जायज हैं।
सही कहा।
आत्मचिंतन कर मैंने जाना कि मैं मसीह विरोधी जैसी थी। मुझे प्रतिष्ठा, रुतबा और सराहना पाना पसंद था। मैंने प्रतिष्ठा और रुतबे को सकारात्मक चीज माना। तरक्की होने पर मुझे लगा अगुआ मेरे बारे में ऊंची राय रखती हैं। मुझे लगा कि अगुआ दूसरे भाई बहनों से मेरा जिक्र करेंगी और मैं सबकी प्रशंसा का विषय बनूंगी। ये देखकर कि बहन आई तेजी से तरक्की कर समूह अगुआ बन गई थी, मुझे लगा वो और तरक्की कर मुझसे आगे निकल जाएगी और मेरे बारे में कोई ऊंची राय नहीं रखेगा। मेरे हितों के जुड़ने से पहले बहन आई से मेरा मेलजोल सामान्य था, लेकिन मेरे हितों के जुड़ते ही मैंने तुरंत अपनी दुष्टता उजागर कर दी और उसे दबाने की नीच चालें चली। लोगों के दिलों में अपना स्थान बनाए रखने के लिए मैंने तथ्यों की तोड़ मरोड़ की। मुझे उसे बर्खास्त कराना था। रुतबे की मेरी चाह बहुत तीव्र थी। मैं बस सिर्फ यही सोचती कि रुतबा कैसे पाऊं। उसका दमन करने पर मेरी अंतरात्मा जरा भी परेशान नहीं हुई। सीसीपी लोगों को सिर्फ उसकी ही आराधना और अनुसरण करने देती है, और जब कोई उसकी तानाशाही के लिए खतरा बनता है तो वह उसे कलंकित करने, दबाने और सताने के तरीके अपनाती है। अपना स्थान पक्का करने के लिए बेगुनाहों को नुकसान पहुंचाती है। स्वर्ग और मानवता दोनों उससे घृणा करते हैं। इससे कई विपत्तियां आई हैं। अगर मैं प्रतिष्ठा और रुतबे के पीछे भागती रही तो कहना मुश्किल है मैं कैसे कैसे कुकर्म करूंगी, और अंत में इतनी दुष्टता के लिए परमेश्वर मुझे जरूर दंड देगा। लगा मैं बहुत बुरी थी। मैं इस तरह नहीं जीना चाहती थी। मैं परमेश्वर से प्रार्थना कर प्रतिष्ठा और रुतबे के बंधन से निकलने का रास्ता दिखाने को कहती।
हम्म।
बाद में मैंने परमेश्वर के वचनों के दो अंश पढ़े जिनसे मैंने प्रतिष्ठा और रुतबे के पीछे भागने का सार समझा।
हम्म।
शैतान मनुष्य को अपने नियंत्रण में रखने के लिए किसका उपयोग करता है? प्रसिद्धि और लाभ का। इंसान के विचारों को नियंत्रित करने के लिए शैतान प्रसिद्धि और लाभ का प्रयोग करता है ताकि इंसान उन्हीं के बारे में सोचे। वे प्रसिद्धि और लाभ के लिए संघर्ष करते हैं, मुश्किलें और अपमान सहते हैं। प्रसिद्धि और लाभ के लिए कोई भी त्याग कर सकते हैं और प्रसिद्धि और लाभ के लिए कोई भी फैसला ले सकते हैं। इस तरह शैतान लोगों को अदृश्य बेड़ियों से बांध देता है और उन लोगों में उन्हें ना तो उतार फेंकने का सामर्थ्य होता है और ना ही साहस का। वे अनजाने ही ये बेड़ियां ढोते हैं और बड़ी कठिनाई से पैर घसीटते हुए आगे बढ़ते हैं। प्रसिद्धि और लाभ के लिए इंसान परमेश्वर से दूर हो जाता है, उसे धोखा देता और अधिक दुष्ट होता जाता है। इस तरह हर पीढ़ी शैतान की प्रसिद्धि और लाभ के जाल में तबाह हो जाती है। लोग सोचते हैं कि प्रसिद्धि और लाभ होने से व्यक्ति के पास गौरव, धन संपत्ति और जीवन का आनंद उठाने के साधन होते हैं। कि प्रसिद्धि और लाभ उनकी पूंजी है जिसके सहारे वे मौज मस्ती कर देह के सुख प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रसिद्धि और लाभ की खातिर जिसे मनुष्य चाहता है, लोग स्वेच्छा से यद्यपि अनजाने में अपने शरीर और अपने मन और वह सब जो उनके पास है, अपना भविष्य और अपनी नियति शैतान को सौंप देते हैं। वे बिना हिचकिचाए ऐसा करते हैं और सौंपा गया अपना सब पुनः प्राप्त करने के प्रति अनजान रहते हैं। लोग जब ऐसे शैतान की शरण लेकर उसके प्रति वफादार हो जाते हैं, तो क्या वे खुद पर कोई नियंत्रण बनाए रख सकते हैं? कदापि नहीं। वे पूरी तरह से शैतान द्वारा नियंत्रित होते हैं, सर्वथा दलदल में धंस जाते हैं और अपने आप को मुक्त कराने में असमर्थ रहते हैं। आमीन।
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 ये वचन पढ़ने के बाद मैं समझ पाई कि शोहरत और रुतबा लोगों को भ्रष्ट करने के शैतान के तरीके हैं। अगर मैं इस बंधन से बचना चाहूं तो मुझे स्पष्ट देखना होगा कि लोगों को हानि पहुंचाने के लिए शैतान उनका इस्तेमाल कैसे करता है।
बिल्कुल।
जब मैं बड़ी हो रही थी तो स्कूल, समाज और परिवार सभी ने मुझे बताया कि भविष्य में मुझे भीड़ में अलग दिखना होगा ताकि मैं खुद को और अपने माता-पिता को गौरव दिला सकूं और लोगों की प्रशंसा पा सकूं।
मैं इन विचारों से सहमत थी कि भीड़ से ऊपर उठकर पूर्वजों का नाम करो और ये कि इस जीवन की प्रसिद्धि सैकड़ों पीढ़ियां टिकती है। मैंने देखा कि प्रसिद्ध और महान लोगों को पीढ़ी दर पीढ़ी याद किया जाता है, तो लगा ऐसा जीवन वाकई जीने लायक होगा और मैं ऐसी ही बनना चाहती थी।
सच है, ऐसे विचार हमारे दिलों में बहुत गहरे बैठे हैं।
बिल्कुल।
बिल्कुल। परमेश्वर में विश्वास के बाद जब मेरी तरक्की हुई और दूसरों की मेरे बारे में राय ऊंची हुई, तो मुझे उम्मीद होती कि भाई बहन आपस में मेरा जिक्र करेंगे ताकि उनके दिलों में मेरी जगह बने। इससे मुझे बड़ा संतोष मिलता। अब परमेश्वर के वचन पढ़ने के बाद मैं जान गई कि ऐसा अनुसरण खास तौर से बुरा है। दानव और शैतान लोगों के दिलों में जगह पाना चाहते हैं और उन पर स्थायी छाप छोड़ना चाहते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
सही है।
सीसीपी खुद को स्थापित करना चाहती है ताकि लोग परमेश्वर की तरह उसकी आराधना और अनुसरण करें। वह लोगों के दिलों में परमेश्वर का स्थान लेने का भ्रम पाले हुए हैं ताकि मृत्यु के बाद भी लोग उसका पुतला स्थापित कर उसकी स्तुति करें। क्या मेरा स्वभाव भी बिल्कुल ऐसा ही नहीं था? मैं जहां भी जाती लोगों के दिलों में जगह बनाना चाहती, सराहना और प्रशंसा चाहती। मेरी महत्वाकांक्षा बहुत तीव्र थी। यह मेरे लिए बंद गली समान थी।
आपके विश्लेषण से मैंने भीड़ से ऊपर उठो और इस जीवन की प्रसिद्धि सैकड़ों पीढ़ियां टिकती हैं जैसी शैतानी सोच समझी। जब हम इन विचारों के सहारे जीते हैं और दूसरों के दिलों में जगह बनाते हैं तो ये परमेश्वर का प्रतिरोध करना है।
हाँ बिल्कुल। पहले मुझे दूसरों की ऊंची राय पाकर आनंद मिलता था। लगता था प्रतिष्ठा और रुतबे से खुशी मिल सकती है। लेकिन सच्चाई ये है कि रुतबे के पीछे भागने से मुझे सिर्फ दुख मिला। बहन का दिल दुखाया, परमेश्वर का प्रतिरोध किया। मैंने पौलुस को याद किया जो अक्सर अपनी गवाही देकर सराहना पाने की कोशिश करता था। दो हजार साल तक बहुत से विश्वासियों ने उसे सराहा, उसे परमेश्वर जैसा माना। पौलुस ने लोगों को अपने करीब लाकर परमेश्वर के स्वभाव का अपमान किया तो परमेश्वर ने उसे दंडित किया और वह अब भी नरक में जल रहा है। ये हमारे लिए सबक है।
हम्म,
बिल्कुल। मुझे यह भी एहसास हुआ कि क्षणिक ऊंची राय और अस्थायी आनंद पाने के लिए दुष्टता करना, परमेश्वर का प्रतिरोध करना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है।
बिल्कुल।
बिल्कुल। बाद में परमेश्वर के वचनों में मैंने अभ्यास का मार्ग ढूंढा।
हम्म।
ये मुझे पढ़ने दें।
बढ़िया। ये रहा।
ठीक है।
जब तुम्हें रुतबे के लिए प्रतिस्पर्धा करने की निरंतर तीव्र इच्छा होती है तो तुम्हें ये बात पता होनी चाहिए कि अगर इस तरह की स्थिति को अनसुलझा छोड़ दिया जाए तो कैसी बुरी चीजें हो सकती हैं। इसलिए समय बर्बाद ना करो, सत्य खोजो। इससे पहले कि रुतबे के लिए प्रतिस्पर्धा करने की इच्छा प्रबल हो, इसे मिटा दो और इसके स्थान पर सत्य का अभ्यास करो। जब तुम सत्य का अभ्यास करने लगोगे तो रुतबे के लिए प्रतिस्पर्धा करने की तुम्हारी इच्छा कम हो जाएगी और तुम कलीसिया के काम में हस्तक्षेप नहीं करोगे। और इस तरह परमेश्वर तुम्हारे कार्यों को याद रखेगा और उनकी प्रशंसा करेगा। तो मैं आखिर किस बात पर जोर दे रहा हूँ? वह बात यह है, इससे पहले कि तुम्हारी इच्छाएँ और महत्वाकांक्षाएँ फलीभूत होकर बड़ी विपत्ति लाएँ, तुम्हें उनसे छुटकारा पा लेना चाहिए। यदि तुम उन्हें शुरुआत में ही काबू नहीं करोगे तो तुम एक बड़े अवसर से चूक जाओगे। अगर वे विपत्ति का कारण बन गईं, तो उनके समाधान के लिए देर हो जाएगी। यदि तुम में दैहिक सुख त्यागने की इच्छा तक नहीं है तो तुम्हारे लिए सत्य के अनुसरण के मार्ग पर चलना मुश्किल हो जाएगा। प्रतिष्ठा पाने के प्रयास में असफलताओं का सामना करने पर तुम होश में नहीं आते तो यह खतरनाक है। संभावना है कि तुम्हें निकाल दिया जाएगा। जब सत्य से प्रेम करने वालों को अपनी प्रतिष्ठा और रुतबे को लेकर एक दो असफलताओं और नाकामियों का सामना करना पड़ता है तो वे रुतबे और प्रतिष्ठा को पूरी तरह से त्यागने में सक्षम होते हैं। वे स्पष्ट देख सकते हैं कि प्रतिष्ठा और रुतबे का कोई मूल्य नहीं है। वे दृढ़ होते हैं कि रुतबा ना मिले, फिर भी वे सत्य का अनुसरण करते हुए अपना कर्तव्य अच्छे से निभाते रहेंगे। अपने अनुभवों की बात करेंगे और परमेश्वर की गवाही देंगे। वे साधारण अनुयायी होकर भी अंत तक अनुसरण करने में सक्षम रहते हैं। वे बस परमेश्वर की प्रशंसा चाहते हैं। ऐसे लोग ही वास्तव में सत्य से प्रेम करते हैं और दृढ़ संकल्पी होते हैं। परमेश्वर के घर को बहुत से मसीह विरोधियों और दुष्ट लोगों का त्याग करते देखकर सत्य का अनुसरण करने वाले कुछ लोग मसीह विरोधियों की विफलता को देखकर मसीह विरोधियों द्वारा अपनाए गए मार्ग पर चिंतन करते हैं। इससे उन्हें परमेश्वर की इच्छा की समझ प्राप्त होती है। वे सामान्य अनुयायी बनने का संकल्प लेते हैं, सत्य का अनुसरण करने और अपना कर्तव्य अच्छे से निभाने पर ध्यान देते हैं। परमेश्वर उन्हें सेवा करता या पतित भी कह दे।
तो भी वे परमेश्वर की नज़र में नीच बनकर एक तुच्छ और महत्वहीन अनुयायी बन संतुष्ट रहते हैं। अंततः ऐसा व्यक्ति परमेश्वर द्वारा स्वीकार्य प्राणी कहलाता है। केवल ऐसा व्यक्ति ही नेक होकर परमेश्वर की प्रशंसा पाता है।
हम्म,
हम्म,
आमीन।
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 परमेश्वर की अपेक्षाएँ व्यवहारिक हैं। वो कभी हमें प्रसिद्ध होने या भीड़ में अलग दिखने को नहीं कहता। परमेश्वर उम्मीद करता है कि हम उसके वचन सुनकर जमीनी तौर पर उसकी आज्ञा मानेंगे और बढ़िया काम करते रहेंगे।
हम्म, बिल्कुल। आप एक बार परमेश्वर की इच्छा जानने के बाद प्रतिष्ठा और रुतबे की फिक्र नहीं करेंगे।
हम्म, सही है।
हम्म, सही है। मैंने पतरस को याद किया। ना वो रुतबे के पीछे भागा और ना ही लोगों की राय के बारे में सोचा। बस परमेश्वर के प्रेम का अनुसरण किया। परमेश्वर की संतुष्टि के लिए सत्य पर अमल करने की इच्छा रखी। बाहर से वह पौलुस जैसा प्रसिद्ध नहीं था, मगर उसने सफलता का मार्ग पकड़ा। परमेश्वर ने उसकी प्रशंसा की और अंत में उसे पूर्ण किया।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
पौलुस ने सत्य का अनुसरण नहीं किया और हालाँकि अनगिनत विश्वासियों ने उसकी आराधना की, मगर उसने नाकामी की राह पकड़ी और उसका स्वभाव कभी बदल नहीं पाया। अंत में परमेश्वर ने उसे त्याग कर दंडित किया।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
मैंने इन वर्षों में परमेश्वर में विश्वास रखा, मगर बार बार तरक्की मिलने पर भी मैंने सत्य का अनुसरण नहीं किया। कर्तव्य निभाने के मौके नहीं संजोए, बल्कि शोहरत और रुतबे के पीछे ही रही। मैं परमेश्वर द्वारा दिए गए सत्य हासिल करने के मौके गंवाती रही। मैंने सिर्फ पछतावा किया और सिर्फ ऋणी ही रही। परमेश्वर की विश्वासी हो रुतबे के पीछे भागना ठीक नहीं है। सत्य का अनुसरण और परमेश्वर की अपेक्षाओं पर चलना सबसे अहम है। सिर्फ तभी हम परमेश्वर की स्वीकृति पाकर बचाए जा सकते हैं।
आमीन।
बिल्कुल।
साथ ही परमेश्वर के वचनों में मुझे अभ्यास का एक मार्ग मिला। शोहरत और रुतबे के लिए दूसरों से होड़ करने की चाह हो तो मुझे परमेश्वर से प्रार्थना कर खुद की इच्छाओं को त्याग कर सत्य पर अमल करना चाहिए। सिर्फ इसी तरह मैं शैतानी स्वभाव और परमेश्वर की विरोधी होने से बच सकती हूँ।
परमेश्वर का धन्यवाद।
बिल्कुल।
बाद में हमने बहन वांग को प्रशिक्षित कर हमारे साथ काम करने के लिए उसे तरक्की देने की योजना बनाई। लेकिन जब मैंने दूसरों को कहते सुना कि उसकी काबिलियत और समझ अच्छी है, तो मुझे थोड़ी झिझक होने लगी। वह मुझसे छोटी थी पर उसमें अच्छी काबिलियत थी। तरक्की मिल गई तो क्या जल्द ही वह मुझसे आगे नहीं निकल जाएगी? क्या कोई तब भी मुझे आदर से देखेगा? क्या उसे प्रशिक्षित ना करना ही ठीक रहेगा? फिर मुझे एहसास हुआ कि प्रतिष्ठा और रुतबे की मेरी चाह फिर उभर आई थी, तो मैंने प्रार्थना कर खुद की इच्छाओं का त्याग किया।
कलीसिया कार्य के लिए हर प्रकार की प्रतिभा के सहयोग की जरूरत होती है। प्रतिभा का दमन कलीसिया के कार्य को बर्बाद करना और परमेश्वर का विरोधी होना है। इसीलिए मैंने खुद की इच्छाओं का त्याग कर बहन वांग को प्रशिक्षित किया, इस उम्मीद से कि वह जल्द ही काम कर सके। इस तरह अभ्यास करके मुझे बड़ा सुकून मिला। मैंने खुद को सुरक्षित महसूस किया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
इन अनुभवों द्वारा मैंने देखा कि परमेश्वर के वचनों के न्याय और प्रकाशन के बिना मैं आत्मचिंतन नहीं कर पाती। सिर्फ अपने भ्रष्ट स्वभाव में जीते हुए परमेश्वर का प्रतिरोध कर सकती थी।
हम्म।
अब मुझे थोड़ा आत्मज्ञान है। ये परमेश्वर के वचन पढ़ने का नतीजा है और मेरे लिए उसका उद्धार है।
परमेश्वर का धन्यवाद।